ओके, देखो मैं बच्चा पार्टी, लास्ट में हम लोगों ने कैपेसिटेंस कंप्लीट किया, उसके एनर्जी रिलेटेड बात की। तब तक कैपेसिटेंस के बीच में कुछ नहीं था, एयर थी। जब हम लोग कैपेसिटेंस के बीच में कोई मटेरियल ऐड करेंगे, लाइक जो Dielectric ऐड किया, कंडक्टर ऐड किया, तो क्या होगा? तो हम लोगों ने देखो कंडक्टर पढ़ा था, याद करवा देता हूं बेटा कंडक्टर के बारे में। इसमें मोबाइल कैरियर चार्ज होते हैं जो फ्री मोशन कर सकते हैं। जैसे ही हम लोगों ने इसके ऊपर एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई किया, राइट, तो इस साइड नेगेटिव चार्ज इंड्यूस हुआ, इस साइड सारा पॉजिटिव चार्ज इंड्यूस हुआ, और अंदर का इलेक्ट्रिक फील्ड ये हुआ था इंटरनल, और ये बेटा एक्सटर्नल था इस डायरेक्शन में। जितना इंटरनल था उतना एक्सटर्नल था, इसलिए रिजल्टेंट इलेक्ट्रिक फील्ड बेटा इनसाइड जीरो मिला। कंडक्टर के अंदर बात कर रहा हूं। अब Dielectric that means insulator, उसके अंदर भी यही होता है। उसके अंदर क्या होता है, यहां पे Dielectric के अंदर कोई मोबाइल चार्ज कैरियर नहीं होंगे, कोई चार्ज कैरियर नहीं होता है, इसलिए वहां पे कोई फ्री मोशन नहीं कर सकता है बेटा, कोई फ्री मोशन नहीं कर सकता है मैं बच्चा पार्टी। बट, बट मैं आपको एक्सप्लेन करूं मैं बच्चा पार्टी, तो उसके अंदर रिजल्टेंट इलेक्ट्रिक फील्ड, मतलब सपोज आप Dielectric के अंदर यही चीज करोगे, क्लियर, Dielectric के अंदर एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड आप अप्लाई करोगे, ये एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड है, तो इंटरनल इलेक्ट्रिक फील्ड उसका अंदर का ऐसा जनरेट होगा इंटरनल, जो एक्सटर्नल से कम होगा, इसलिए उसका रिजल्टेंट बेटा जीरो नहीं आएगा, जीरो नहीं होगा बेटा, इक्वल होगा तो जीरो होगा, बट इक्वल नहीं होगा इसलिए जीरो नहीं होगा। इसलिए Dielectric का जो कंसेप्ट है वो पढ़ना पड़ेगा। मैंने क्या बोला, कंडक्टर के अंदर जब एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई किया तो इनसाइड इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो मिला, बट Dielectric स्लैब के अंदर, Dielectric मतलब इंसुलेटर जिसके अंदर कोई चार्ज कैरियर नहीं होते हैं, जिसमें कोई चार्ज मोशन नहीं कर पाता है। हाँ, अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट तो होगा due to the dipole, positive और नेगेटिव के हिसाब से, बट उससे जीरो नहीं मिलता, उससे कम मिलता है। तो ये सारी चीज आज हम लोग हमारे टॉपिक में पढ़ने वाले हैं, Dielectric एंड Polarisation. Polarisation मतलब उसके पास पोलर, उसके पास डाइपोल मोमेंट नहीं होती है और हम लोग किसी भी तरीके से डाइपोल मोमेंट उसके अंदर ला देते हैं तो उसको बोलते हैं Polarisation. कोई एटम है उसके पास डाइपोल मोमेंट नहीं है, बट हम लोगों ने कोई एक्सटर्नल फील्ड अप्लाई किया, कोई एक्सटर्नल फैक्टर से हम लोगों ने उसकी एनर्जी ला दी, उसके अंदर अब डाइपोल मोमेंट स्टार्ट करवा दिया, that means उसको बोला जाता है Polarisation हुआ। तो मैं बच्चा पार्टी सबसे पहले Dielectric क्या है वो समझेंगे। सबसे पहले Dielectric क्या है वो समझेंगे। दो मिनट के लिए रुको, नेटवर्क को कनेक्ट कर देता हूँ, उसके बाद वापस बेटा स्टार्ट करते हैं। ये रिकॉर्डिंग बेसिकली स्टार्ट ही है हमारा, तो कोई दिक्कत नहीं आएगी।
हर बार की तरफ इसी टाइम पे, आज ट्यूसडे है ना, तो आज लाइट चली जाती है यार। यस, गैलेक्सी आ गया, चलो अब कनेक्ट हो जा बेटा। ओके, आ गया, आ गया। I am the host not ghost. Okay बेटा, एज पर ट्यूसडे लाइट चली गई है बेटा, जितना समझ में आया उतना समझ लेना, बट मैं आपको इसका वीडियो भी भेज दूँगा, रिकॉर्डिंग स्टार्ट ही है बेटा आपके लिए। क्लियर? तो बेटा हम लोग स्टार्ट करते हैं Dielectric. मैंने क्या बोला था? Dielectric. Dielectric को समझते हैं पहले। इंसुलेटर ऑब्जेक्ट, देखो इसमें दो टाइप्स के Dielectric होते हैं, एक होता है नॉन पोलार, एक होता है बेटा पोलार। नॉन पोलार की बात करें तो जिसका पॉजिटिव और नेगेटिव कॉन्सेंट्रिक होता है, कॉन्सेंट्रिक होते हैं, मतलब पॉजिटिव और नेगेटिव के बीच में कोई डिस्टेंस ही नहीं रहता है, मतलब distance between the positive and negative is always zero, जिसको हम लोग टू ए बोलते हैं। तो आप उसकी डाइपोल मोमेंट कैलकुलेट करोगे ना तो उसका आंसर जीरो आएगा। मैं बच्चा पार्टी, उसका आंसर क्या आएगा? जीरो आएगा। तो मैं बच्चा पार्टी, टोटल डाइपोल मोमेंट जीरो मिला तो इसको हम लोग बोलेंगे नॉन पोलार, जिसके पास परमानेंट डाइपोल मोमेंट नहीं है। और पोलार मतलब, पोलार मतलब क्या कि जिसका पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों कॉन्सेंट्रिक नहीं होते, सेपरेट होता है, जिसके बीच का जो डिस्टेंस है जो जीरो नहीं होता है, मतलब उसके पास कुछ ना कुछ डाइपोल मोमेंट मिलती है, या तो आप डी इंटू क्यू कर सकते हो, दो में से कोई एक जीरो नहीं है, मतलब which is a permanent dipole moment.
उसको पोलार मॉलिक्यूल्स बोलते हैं, पोलार एटम या पोलार मॉलिक्यूल्स। मैं सिंगल एटम की बात कर रहा हूं बेटा। एग्जाम्पल H2O2, यहां पे मैं Dielectric का एग्जाम्पल दे दूं तो HCl, H2O, दो H और एक O, तो H positive, O double negative, clear. तो ये what is the meaning of polar and what is the meaning of non polar. बेटा ये कंसेप्ट केमिस्ट्री में भी आया था, यहां तक क्लियर हुआ? गिव मी ए रिप्लाई। ये समझ में आया बेटा सबको? ये समझ में आया सबको? गिव मी रिप्लाई बेटा, यस या no? Yes, very good, very good, very good, चलो परफेक्टली यस, ओके। तो मैं बच्चा पार्टी नोट डाउन करना आप। अब हमारे पास जो नॉन Dielectric, मतलब मैं लास्ट में हम लोग, हम लोग, आ, आ, स्क्रीनशॉट ले लेंगे, अभी समझ लो। Polarisation of, Polarisation of non polar. देखो हमारे पास नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों कॉन्सेंट्रिक होते हैं, राइट, दोनों कॉन्सेंट्रिक होते हैं बेटा। अब मैं एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई करूं तो आपको भी पता है कि फील्ड जो है वो चार्ज के ऊपर फोर्स अप्लाई करेंगे। नेगेटिव चार्ज फील्ड के अपोजिट डायरेक्शन में लगेगा, पॉजिटिव चार्ज उस डायरेक्शन में लगेगा, मतलब नेगेटिव चार्ज इस साइड चला जाएगा, पॉजिटिव चार्ज इस साइड चला जाएगा। पहले जो था, पहले जो टॉपिक पढ़ा था वो एब्सेंस ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड था। अब प्रेजेंस ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड में यहाँ पे डाइपोल मोमेंट जीरो थी, अब डाइपोल मोमेंट जीरो नहीं होगी। अब उसके पास कुछ डाइपोल मोमेंट आ गई, मतलब पहले नॉन पोलार के पास डाइपोल मोमेंट जीरो थी, अब कुछ ना कुछ डाइपोल मोमेंट आ गई। मतलब इसी को बोलते हैं बेटा, क्या बोलते हैं? Polarisation. मैं बच्चा पार्टी फिर से क्या बोलते हैं? Polarisation. It's called polarization. So this one is the polarization of non-polar.
तो ये मोशन करेगा। देखो इस डायरेक्शन में एफ ई लगता है नेगेटिव, इस डायरेक्शन में एफ ई पॉजिटिव लगता है। इन दोनों का जो रिस्टोरिंग फोर्स लगता होगा बीच में, रिस्टोरिंग फोर्स जितना ये फोर्स हो जाएगा तब तक फोर्स लगेगा, उसके बाद वो स्टेबल हो जाएँगे, मतलब ऐसे लगता ही नहीं जाएगा। अब क्योंकि पॉजिटिव और नेगेटिव के बीच में रिपल्सिव फोर्स भी लगता है, अरे सॉरी अट्रैक्टिव फोर्स, जो रिस्टोरिंग फोर्स बोलते हैं। एक्सटर्नल फील्ड दिया, दोनों इस साइड मोशन किए, बट रिस्टोरिंग फोर्स उसको ओरिजिनल डायरेक्शन में लेके लाने के लिए ट्राई करेंगे, बाहर वाला उतना इनसाइड वाला, तब एग्जैक्ट क्लियर हो जाएगा, तब एग्जैक्ट क्लियर हो जाएगा। मतलब I hope concept is all clear, concept is all clear, clear. तो इसको बोलते हैं Polarisation ऑफ नॉन पोलर। आ, अभी न्यू टेक्स्ट बुक में तो दिया नहीं है, मतलब ऑल टेक्स्ट बुक में दिया जाता था कि ये डाइपोल मोमेंट जो मिली ना, dipole moment is directly proportional to the electric field and proportionality eliminate करेंगे तो कुछ कांस्टेंट लगेगा, क्योंकि यहाँ पे डाइपोल मोमेंट क्यों मिली, due to the electric field, उसको हम लोग बोलेंगे alpha is known as a polarizability of atom, P by E naught. Unit क्या बनेगा, coulomb into metre, newton per coulomb. Dipole moment का कूलम इंटू मीटर होता है, coulomb square metre पर न्यूटन। चलो ये बात थी Polarisation ऑफ नॉन पोलर। चलो मुझे ये बता दो कि Polarisation ऑफ नॉन पोलर मतलब फील्ड दिया तो नॉन पोलर पोलर में कन्वर्ट हुआ, इस this phenomena is known as a Polarisation. यहां तक क्लियर हुआ बेटा? गिव मी ए रिप्लाई बेटा। लेक्चर रिकॉर्डिंग स्टार्ट अच्छे बेटा, don't worry. મારે ત્યાં બી બેટા લાઈટ નથી જ। Yes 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 yes, very good बेटा। ओके, अब बेटा हम लोग स्टार्ट करते हैं पोलार का Polarisation. ये क्या, ऐसा इसका मीनिंग क्या है? देखो बेसिकली क्या होता है, मैं आपको बोलूं कि हमारे पास कोई स्लैब है, उसके अंदर बहुत सारे डाइपोल होंगे, but you know about very well due to the temperature three by two KBT जितनी थर्मल एनर्जी जनरेट होती है, जिसके हिसाब से वो रैंडम मोशन करते होंगे। मतलब हर एक पोलार के पास डाइपोल मोमेंट तो है, बट सबकी डायरेक्शन डिफरेंट होगी बेटा। देखो देखो इसके डायरेक्शन ये, इसकी डायरेक्शन ये, नेगेटिव टू पॉजिटिव, सबकी डायरेक्शन देखो डिफरेंट है, देख सकते हो आप। अब आप जब टोटल काउंट करने जाओगे तो सबका आप एडिशन करोगे। अब देखो एक ऐसे होगा तो दूसरा ऐसे होगा ही, आपको मिलेगा ही, रैंडम है, कंसीडर कर सकते हो, इसलिए टोटल तो इसका जीरो ही होगा। तो पोलार का Polarisation क्या? क्योंकि पोलार के सारे डाइपोल्स रैंडम डायरेक्शन में होते हैं, उसको, उसको सेम डायरेक्शन में लाओ, आइसेंट्रिक, आइसेंट्रोपिक मीडियम बोला जाता है उसको। सेम डायरेक्शन में सारे डाइपोल आ गए, that means उसके पास कुछ डाइपोल मोमेंट है। मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूं चलो पचास टका आ गया, फिफ्टी परसेंटेज आ गया, तो भी उसके पास फिफ्टी परसेंटेज तो डाइपोल मोमेंट हुई। पूरा स्लेब की बात कर रहा हूं, each molecules has a permanent dipole moment, each molecules has a permanent dipole moment, but, but सारे के पास सबकी टोटल करेंगे तो वो तो जीरो ही मिल रहा है, मैं बच्चा पार्टी, वो तो जीरो ही मिल रहा है। तो मैं इसको क्या कर रहा हूं बेटा, मैं इसको एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई करूं सपोज, तो you know about very well कि फील्ड जब अप्लाई करते हो, फील्ड जब अप्लाई करते हो डाइपोल के ऊपर, तब फील्ड डाइपोल के ऊपर टॉर्क लगाता है और सारे रोटेशनल मोशन करते हैं, जिसके ऊपर टॉर्क लगता है इसलिए रोटेशनल मोशन करते हैं, और सभी dipole parallel to electric field arrange होने के लिए ट्राई करते हैं। फिर से मैंने क्या बोला, सभी रैंडम डायरेक्शन में है। When we apply the external electric field at that time generate the torque and torque gives the rotational motion.
ऑलवेज डाइपोल इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन में अरेंज करने के लिए ट्राई करेगा। मतलब मैं बच्चा पार्टी, मैं आपको क्या बताने जा रहा हूं कि सपोज ये, सपोज ये आपका एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड है, राइट, तो सारे डाइपोल ऐसे अरेंज हो जाएंगे, सारे डाइपोल ऐसे अरेंज हो जाएंगे। बट इसके लिए क्या करना होगा बताएं, मैं आपको बता दूं, हो तो जाएंगे, ऐसा हो तो जाएगा बेटा, बट कब? हम लोगों ने इलेक्ट्रिक फील्ड से एनर्जी दी, जो पीई जितनी, PE cos theta, you know about very well, electric energy, electric potential energy, और हम लोग मतलब, अ, टेम्परेचर के हिसाब से कितनी एनर्जी होती है, तो पीई जो है ना बेटा वो थ्री बाई टू केबीटी से ज्यादा या तो इक्वल होना चाहिए। पीई जो है वो थ्री बाई टू केबीटी से ज्यादा या तो इक्वल होना चाहिए, मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड वाली एनर्जी ज्यादा होनी चाहिए थर्मल, तब हंड्रेड परसेंट Polarisation मिलेगा, अदरवाइज थोड़े रह जाएंगे, थोड़े रैंडम में होंगे। थर्टी परसेंटेज हो गए पैरेलल, सेवेंटी परसेंटेज रैंडम हो गए, तो हंड्रेड परसेंटेज सबको पैरेलल करना है तो it's will be compulsory, आपको ये करना होगा। तो देखो बेटा, दोनों केस में हम लोगों ने, इसको हम लोग बोलते हैं Polarisation ऑफ पोलार, दोनों केस में हम लोगों ने इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई किया। When we apply the electric field, when we apply the electric field, when we apply the electric field, उसके पास डाइपोल मोमेंट मिली। तो मीनिंग याद रखना कि per unit volume, per unit volume जो डाइपोल मोमेंट मिल रही है, total dipole moment, total dipole moment per unit volume is known as a, याद रखना इसको क्या बोला जाता है, मैं बोल रहा हूं आपको, ओके, Polarisation, जिसको बोलेंगे capital P, P total upon volume A into D, you know about very well, coulomb into metre, metre cube, तो कूलम पर मीटर स्क्वायर उसका यूनिट हुआ। दोनों के अंदर की बात कर रहा हूं कि एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई करने से डाइपोल मोमेंट मिली, तो ये जो Polarisation हुआ दोनों में, उसका बेस कौन, किसके ऊपर डिपेंड है? इलेक्ट्रिक फील्ड के ऊपर डिपेंड है वो। प्रोपोर्शनलिटी एलिमिनेट करते हो तो कुछ कांस्टेंट लगता है, यहाँ पे टेक्स्ट बुक में इस कांस्टेंट का नाम दिया है काई। काई मतलब ससेप्टिबिलिटी, ससेप्टिबिलिटी of dielectric slab. Susceptibility मतलब क्या? सपोज मैं आपको बोलूं कि ये हमारे पास एक मीडियम है जिसके अंदर हम लोगों ने Dielectric एंटर किया है। मैं इलेक्ट्रिक फील्ड यहां से तो 100% दे रहा हूं, बट इस साइड है ना 95% ही निकला, तो 5% एब्जॉर्ब हो गया। तो जो एब्जॉर्ब होने की जो एबिलिटी है, ससेप्टिबिलिटी मतलब क्या? एबिलिटी ऑफ एब्जॉर्ब। जो मीडियम है उसके अंदर कितनी एब्जॉर्ब करने की एबिलिटी है उसको बोला जाता है ससेप्टिबिलिटी, और जो पास होने देता है उसको बोलते हैं परमिटिविटी। 95% पास हुआ तो उसकी परमिटिविटी 95% है, बट 5% एब्जॉर्ब किया तो 5% उसकी ससेप्टिबिलिटी है। याद रखना बेटा। दूसरी बात आप ये भी समझ सकते होंगे बेटा कि मैंने जैसे ही यहां पे इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई किया तो ये पॉजिटिव नेगेटिव साथ में आ गया, देखो ये वाला, तो इसकी इफेक्ट कैंसिल हो जाएगी। यहां पे ये पॉजिटिव नेगेटिव साथ में आ गया, इसकी इफेक्ट कैंसिल हो जाएगी। मतलब, मतलब थोड़ा समझे, थोड़ा समझे तो होगा क्या बेटा, देख लें होगा क्या कि यहां पे सारा नेगेटिव चार्ज बचेगा, यहां पे सारा पॉजिटिव चार्ज बचेगा, और अनसाइड एक इलेक्ट्रिक फील्ड, ये पोलराइज चार्ज बोलता है, इसको नाम क्या बोलता हूं, Polarise charge, polarise charge sigma P, और ये प्लस सिग्मा पी, तो अंदर भी एक इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट होगा। हम लोगों ने एक्सटर्नल दिया था ये ई नॉट, अंदर ईपी जनरेट हुआ, तो रिजल्टेंट इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगा बेटा, रिजल्टेंट, रिजल्टेंट क्या मिलेगा आपका, तो एक्सटर्नल में से इंटरनल बेटा सब्ट्रैक्ट करना होगा, इक्वल नहीं होगा। इक्वल क्यों नहीं होगा, क्योंकि Dielectric है जिसका electric field external divided by K times होता है, फोर्स डिवाइडेड बाय के, याद पर याद है ना, Dielectric स्लैब दाखिल करने से F upon F by K हो जाता था, वैसे ही बेटा ये E upon E by K हो जाएगा। मैं आपको बता दूं एक रिजल्ट, एक बढ़िया सा रिजल्ट बता दूं कि हमारे पास ये कैपेसिटर है, समझ लेना बेटा परफेक्टली। इसके पास चार्ज सिग्मा है, नेगेटिव चार्ज है, कुछ नहीं है, इलेक्ट्रिक फील्ड है, कितना है? Sigma by epsilon naught. जैसे ही बेटा आप इसके अंदर मीडियम रखोगे, स्लेब रखोगे, जैसे बेटा इसके अंदर आप स्लेब रखोगे, ये आउटर साइड है, ओके, देखना, जैसे ही आप स्लेब रखोगे तो स्लेब का नेगेटिव यहाँ पे आ जाएगा, पॉजिटिव सारा यहाँ पे आ जाएगा, क्योंकि एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड दिया ना स्लेब में, बीच वाला कैंसिल हो गया, बीच वाला कैंसिल हो गया, मतलब अब ये सिग्मा और ये सिग्मा पी, ये सिग्मा और ये सिग्मा पी, यहाँ पे चार्ज कितना होगा? सिग्मा माइनस सिग्मा पी, और यहाँ पे क्या होगा? सिग्मा माइनस और प्लस सिग्मा पी, मतलब माइनस कॉमन निकालो, मतलब यहाँ पे जो सिग्मा था अब वो सिग्मा माइनस सिग्मा पी हो गया, मतलब अब आपका इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगा? Sigma minus sigma P by epsilon naught. Clear है? तो ये चार्ज जो है ना बेटा सिग्मा माइनस सिग्मा पी, वो ओरिजिनल जो होता है ना सिग्मा, उसको डिवाइडेड बाय के होगा, तो सिग्मा बाय के, तो electric field is also original से डिवाइडेड बाय के होगा। Force is also divided by K, potential is also divided by K, potential energy is also divided by K, सब कुछ डिवाइडेड बाय के हो जाएगा मीडियम रखने से, Dielectric स्लेब रखने से। तो माय बच्चा पार्टी इन शॉर्ट में आपको यशवर्धन गाँव में है क्या? तो घर पे है, अच्छी ग्रीनरी है पीछे।
तो मैं बच्चा पार्टी में आपको क्या बोल रहा था कि देखो हमारे पास एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड में हम लोगों ने कंडक्टर को रखा, तो कंडक्टर को रखा तो जितना एक्सटर्नल फील्ड इतना इंटरनल फील्ड टोटल जीरो हो गया। बट जब कंडक्टर में चार्ज कैरियर होते हैं, बट इंसुलेटर के अंदर, Dielectric के अंदर चार्ज कैरियर नहीं होते हैं। जैसे हम लोग एक्सटर्नल फील्ड अप्लाई करेंगे तो उसके डाइपोल ऐसे अरेंज होंगे कि इनसाइड इलेक्ट्रिक फील्ड तो जनरेट करेंगे बट वो इक्वल नहीं होगा, इसलिए अंदर का फील्ड जीरो नहीं होगा। इसलिए Dielectric का कैपेसिटेंस पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। माय बच्चा पार्टी आगे बढ़ते हैं। Dielectric has a two types of atoms, non polar and polar. Non polar मतलब जिसके पास कोई डाइपोल मोमेंट नहीं होती है, मतलब पॉजिटिव और नेगेटिव एक ही पॉइंट पे कॉन्सेंट्रिक होते हैं। नॉन पोलार में, पोलार में सेपरेट होते हैं, इसलिए यहाँ पे डाइपोल मोमेंट जीरो मिलती है, इसकी नहीं मिलती है। इसके example O two H two, इसके example H C L, N A C L, ये क्लियर हो गया। अब नॉन पोलार जो थे उसके अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई किया तो नेगेटिव इस साइड गया, पॉजिटिव इस साइड गया, उसके पास कब तक जाएगा, रिस्टोरिंग फोर्स पैरेलल इक्विलिब्रियम करेगा, और उसके बाद उसके पास कुछ डिस्टेंस बच गया, मतलब उसके अंदर डाइपोल मोमेंट आ गई, मतलब ये बोला जाता है नॉन पोलार का Polarisation. अब पोलार एटम जो है उसके पास परमानेंट डाइपोल मोमेंट कब आएगी कि जब उसका स्लैब की डायरेक्शन सारी सेम होगी तो। But due to the thermal vibration three by two KBT energy से वो रैंडम डायरेक्शन में मोशन करते हैं, रैंडम होते हैं, इसलिए टोटल इसका जीरो होता है। बट जैसे ही एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई करते हैं तो उसके ऊपर टॉर्क लगता है और they are arrange in same direction of electric field. But उसके लिए इलेक्ट्रिक एनर्जी जो पीई बोला जाता है, पीई कोस थीटा जिसे पीई बोलते हैं, वो थ्री बाई टू केबीटी से ज्यादा या तो इक्वल होनी चाहिए, तब ये चीज हो सकती है। क्लियर? तो दोनों केसेस में नॉन पोलार का पोलार और पोलार की टोटल जीरो थी, अब कुछ मिली, दोनों केसेस में जो डाइपोल मोमेंट मिली तो dipole moment per unit unit volume, dipole moment upon unit volume is known as a intensity of polarization. P is equal to P total by V. तो ये Polarisation जो है वो किसके ऊपर डिपेंड है? इलेक्ट्रिक फील्ड के ऊपर डिपेंड है। प्रोपोर्शनलिटी एलिमिनेट किया, कांस्टेंट लगा जिसको नाम दिया काई। क्लियर? जैसे ही हम लोगों ने इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई किया हमारे बच्चा पार्टी, तो एक साइड नेगेटिव चार्ज इंड्यूस हुआ, पोलराइज हुआ, इंड्यूस हुआ ऐसा बोलता है, पर पोलराइज हुआ, एक साइड पॉजिटिव चार्ज पोलराइज हुआ। मतलब सपोज वो कैपेसिटर की प्लेट होती, फील्ड कैपेसिटर ने जनरेट किया एक्सटर्नल, तो सिग्मा था, बट अब सिग्मा नहीं रहेगा, सिग्मा माइनस सिग्मा पी रहेगा। मतलब जो प्लेट के ऊपर चार्ज था उसमें सिग्मा पी या तो ऐड होगा या तो सब्ट्रैक्ट होगा बेटा। मतलब एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड से वो फील्ड अंदर भी जनरेट होगा बट उससे थोड़ा कम होगा। इसलिए रिजल्टेंट इलेक्ट्रिक फील्ड मैंने क्या बोला, E naught minus E internal. मतलब पहले सिग्मा बाय एप्सिलॉन नॉट था, अब sigma minus sigma P by epsilon naught हुआ। I hope थोड़ा कंसेप्ट क्लियर हुआ होगा। इसकी जो नेक्स्ट थियरी है ना वो कल पढ़ेंगे, क्योंकि एक साथ सब कुछ लोडिंग नहीं देना है। ये थियरी आप लिखना, लिखने के लिए ट्राई करोगे इस तरीके से। ओके बेटा, तो मैं केशा को बोलता हूं बेटा टेक्स्ट बुक रीड करनी है। इसका रिकॉर्डिंग मैं बंद कर देता हूं क्योंकि टेक्स्ट बुक तो आप रीड कर सकते हो। जो ये रिकॉर्डिंग सुन रहे हैं वो each and every lines of text book की लर्न कर लेना, कोई लाइन समझ में नहीं आए तो मुझे बताना बेटा। क्लियर? ओके, अभी इसके अंदर रिकॉर्डिंग के अंदर वो मैं एडजस्ट नहीं कर रहा हूं। तो बच्चा।